नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel educational talks में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे basic cosmetology के एग्जाम में मेकअप से रिलेटेड पूछे जाने वाले बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और दोस्तों हर क्वेश्चन के लिए आपको 10 से 12 सेकंड का समय भी दिया जाएगा। अगर दोस्तों आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कॉमेंट, शेयर और जरूर करना और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना ना भूलिए। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, लाल रंग का पूरक रंग कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा लाल रंग का पूरक रंग हरा रंग है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न प्रकार के चेहरों में किस प्रकार के चेहरे का आकार सबसे अच्छा माना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से अंडाकार चेहरे का आकार सबसे अच्छा माना जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मेकअप कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा मेकअप चार प्रकार के होते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस प्रकार के नाक पर क्रिएटिव मेकअप नहीं किया जाता? तो इसका सही आंसर होगा नॉर्मल नोज पे करेक्टिव मेकअप नहीं किया जाता। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मेकअप में फाउंडेशन का उपयोग किस लिए होता है? तो इसका सही आंसर होगा मेकअप में फाउंडेशन का उपयोग बेस के लिए होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, तलीय त्वचा की सफाई का केमिकल कैसा होता है? तो इसका सही आंसर होगा तलीय त्वचा की सफाई का केमिकल निम्न में से सिटूडेट लोशन होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ब्यूटिशियन के व्यक्तित्व की क्या विशेषता है? तो इसका सही आंसर होगा ब्यूटिशियन के व्यक्तित्व की विशेषता उपर्युक्त सभी हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सीटीएम का विस्तारित रूप क्या है? तो इसका सही आंसर होगा सीटीएम का विस्तारित रूप क्लींजिंग, टोनिंग और मॉइस्चराइजिंग है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आंखों की आउटलाइन और उसको उभारने के लिए किस कॉस्मेटिक का उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आईलाइनर का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आंखों के चारों ओर कंसीलर छिपाने के लिए किस ब्रश का उपयोग करना चाहिए?
तो इसका सही आंसर होगा कंसीलर ब्रश का उपयोग करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फेशियल विशेषता को कम करने के लिए मेकअप के दौरान क्या इस्तेमाल करना चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा गहरा रंग इस्तेमाल करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ब्लशर का प्रयोग गाल की हड्डियों और कनपट्टी की और किसके लिए होता है? तो इसका सही आंसर होगा यह गोल चेहरे के लिए होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आदर्श फेशियल आकार क्या है? तो इसका सही आंसर होगा अंडाकार है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, त्वचा को ताजा करने के लिए फ्रेशर किस प्रकार की त्वचा पर मेकअप लगाने से पहले लगाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से शुष्क त्वचा पर लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मेकअप के दौरान किस प्रकार का लाइट अच्छा माना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा मेकअप के दौरान निम्न में से येलो लाइट, ब्लू लाइट अच्छी होती हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अवांछनीय आईब्रो हेयर को किस दिशा में निकाल देना चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से एयर ग्रोथ की विपरीत दिशा में निकाल देना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दो प्राथमिक रंगों को समान रूप से मिलाने के बाद कौन सा रंग प्राप्त होता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से सेकेंडरी रंग प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, रंगों के संबंध को समझाने के लिए क्या सिस्टम है? तो इसका सही आंसर होगा रंगों के संबंध को समझने के लिए रंगों के नियम हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, होंठ जिसके वक्र नीचे की ओर हों उन्हें क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा उनको समान होंठ कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मेकअप लगाने का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका सही आंसर होगा मेकअप लगाने का मुख्य उद्देश्य चेहरे की सुंदरता में वृद्धि करना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मेकअप एक कला है जिसके लिए क्या आवश्यक है? तो इसका सही आंसर होगा मेकअप एक कला है, इसके लिए प्राकृतिक रंग आवश्यक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्राथमिक रंग कौन से हैं?
तो इसका सही आंसर होगा प्राथमिक रंग निम्न में से लाल, नीला, पीला है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, माध्यमिक रंगों को प्राप्त करने के लिए क्या मिलाते हैं? तो इसका सही आंसर होगा माध्यमिक रंगों को प्राप्त करने के लिए प्राथमिक रंग मिलाते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दिन की रोशनी में किया गया मेकअप हमेशा कब करना चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा दिन की रोशनी में किया गया मेकअप हमेशा सफेद रोशनी में करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बुनियादी चेहरे की आकृति की कुल संख्या कितनी है? तो इसका सही आंसर होगा बुनियादी चेहरे की आकृति की कुल संख्या पांच है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल सही चेहरे की आकृति कौन सी है? तो इसका सही आंसर होगा बिल्कुल सही चेहरे की आकृति निम्न में से अंडाकार है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मेकअप कमरे में इस्तेमाल प्रकाश का प्रकार कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से प्रकाशमान प्रकार है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मेकअप फिक्सर का प्रयोग किससे पहले किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से बेस लगाने से पहले किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मेकअप करते समय कंसीलर के बाद क्या लगाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से कॉम्पैक्ट लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा रंग आंखों के नीचे बैंगनी रंग को हल्का करता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से पीला रंग करता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चेहरे को साफ करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा चेहरे को साफ करने के लिए क्लींजिंग मिल्क का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कृत्रिम पलकों का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से शाम के मेकअप के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चेहरे के निशान दाग धब्बों को हटाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है?
तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से कंसीलर का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मस्कारा का प्रयोग कैसी पलकों के लिए किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा मस्कारा का प्रयोग निम्न में से पतली पलकों के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस मेकअप ब्रश का उपयोग छोटी कमियों के संशोधन में किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से कंसीलर ब्रश का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा रंग कूल रंग की श्रेणी में आता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से बैंगनी रंग कूल रंग की श्रेणी में आता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, रंग चक्कर के विपरीत पक्ष के रंगों के संयोजन से कैसे रंग बनते हैं? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से पूरक रंग बनते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दिन के समय मेकअप का बेस कैसा होना चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से लाइट होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, रात के मेकअप में लिपस्टिक के कैसे रंग चुनने चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से बोल्ड रंग चुनने चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नीला और हरा रंग गुलाबी रंग के प्रकाश में किस रंग का दिखता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से स्लेटी रंग दिखता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन से रंग का प्रकाश मेकअप के रंग को नहीं बदलता? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से पीच रंग का प्रकाश मेकअप के रंग को नहीं बदलता। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सी प्रक्रिया के बाद चेहरे के रोम छिद्र खुल जाते हैं? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से टोनिंग प्रक्रिया के बाद चेहरे के रोम छिद्र खुल जाते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चिकबोन को तीखा लुक देने के लिए किसका उपयोग किया जाता है?
तो इसका सही आंसर होगा चिकबोन को तीखा लुक देने के लिए ब्रोंजर का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस प्रकार की नाक के सुधारात्मक मेकअप के लिए नाक के ब्रिज पर हाइलाइटर का उपयोग करते हैं? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से चपटी नाक के सुधारात्मक मेकअप के लिए नाक के ब्रिज पर हाइलाइटर का उपयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस प्रकार के ओठों पे लिप लाइनर से ओठों के बाहर की तरफ आउटलाइन की जाती है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से पतले ओठों पर यह आउटलाइन की जाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लिपस्टिक हटाने के लिए किसका प्रयोग सबसे उपयुक्त है? तो इसका सही आंसर होगा लिपस्टिक को हटाने के लिए पेट्रोलियम जेली का प्रयोग सबसे उपयुक्त है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा उत्पाद चेहरे के रोम छिद्रों को भरकर एक चिकना बेस प्रदान करता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से प्राइमर करता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, तृतीयक रंग कितने होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा तृतीयक रंग छह होते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मेकअप के क्षेत्र में कौन सा रंग गर्म और ठंडा दोनों हो सकता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से लाल रंग हो सकता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसके अनुसार हम अपनी बाल शैली निर्धारित करते हैं? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से चेहरे के आकार के अनुसार हम अपनी बाल शैली निर्धारित करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शीर्ष पर पतले और तल पर व्यापक चेहरे कौन से होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से वे चेहरे त्रिकोणाकार के होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन का बटन भी जरूर दबाइए ताकि आगे हमारी आने वाली वीडियो आपको इसी तरह समय समय पर मिलती रहे। और दोस्तों, ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप ऐसे ही क्वेश्चन वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आगे मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।